गोरकनात पुलिस ने दो मुबाइल लूटेरों को गरिफतार किया है जिसके सम्मन्द में SPCITY कृष्ट कुबार विश्णोई ने पुलिस लाइन के सभागार में प्रेसवारता करती वे बताया कि मुख्बिर की सूचना पर दो अभियुक्तों को बरगदवा चौराहे से गरिफतार किया गया है जिनके पास से चार मुबाइल, तीन मुबाइल टूटे फूटे, 26 विभिन कमपनियों के सिम कार्ड, लूट में परियुक्त मोटर साइकिल को बरामत किया गया है स्पी सीटी ने बताया कि दोनों अभियुक्तों के ऊपर थाने में मुकदमा पंजिकरित करवा के जेल भेज दिया गया है गिरिफतार करने वाली पुलिस टीम में गुरकना थाना परभारी मनोज कुमार सिंग, उपनरिच्छक राजेश कुमार गुपता, कांस्टेबल राजु कुमार, कांस्टेबल सुनिल कुमार यादो शामिल रहे इस समन्द में गुरकपूर नियूस से बात करते हुए, एस्पिसिटी कुमार विश्णोई ने कहा अपरादियों परंकुष लगाने के अनुक्रम में थाना गुरकना द्वारा एक गुडवक किया गया है, जिसमें एक मुक्बीर द्वारा सूचना दी गई कि थाना चेक्तर में कुछ मोबाइल चिनेत लोग एक्टिव हैं, तो उस पर दवीज देने पर, एक क्यामा जो से ये गटना कारिद करते हैं, उसको बरामत किया गया है, उसके साथ-साथ, दो और अभ्युक्तों को हिरासत में लिया गया है, इनके पास से 26 सिम कार्ड, इसका मतलब यह है कि इन्हों इतनी संख्या में मोबाइल जरूर लूटे हैं लोगों के, एवं वरतमान में इनक यह लोग ठाना गुरकना चेक्तर में किसी भी वेक्ति जो मोबाइल पर बात कर रहा होता है, उसके पास में आपनी यामा बाइक जो फास चलने वाली बाइक होती है, उसके उपर आगे पीछे बैठ के घटना को अंजाम देते थे, एवं इनके इस तरह जेल जाने के साथ मै मैं उम्मीद करता हूँ कि गटना थाना शक्तर में घटनाओं पर रोक लगाए गाए मुबाइलों को आगे बेच दिया करते थे जिस दुकान पर बेचते थे उस दुकान का पता लगाया जा रहा है जांच की पर पाया गया कि उस पर इस प्रकार के और कोई मुबाइल नहीं थे सब की आयमे वेरिफाई कराई गी तो सही पाये गे तो और भी पतारसी शुरगरसी की जा रही कि और कि अन्य जगों पर जहां पर भेज़ते थे आगे खारवे की जाएगा